Hello everyone, welcome back to my channel AG Education Bank. Guys, आज हम आपके लिए इंग्लिश का lesson plan बनाकर लाए हैं फिर से, और ये हमारा lesson plan है एनसीईआरटी की बुक का। तो ये हमारा सेकंड lesson plan है। एक lesson plan हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, जलेबीज। आज हमारा टॉपिक है the Macavity the mystery cat. Guys, आज हम आपके लिए पूरा lesson plan नहीं बनाकर लाए हैं, सिर्फ हमारा फोकस है introductory question पे, क्योंकि पूरे lesson plan में सबसे ज्यादा डिफिकल्टीज आती है तो आती है introductory question में। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम आपको समझाएंगे नहीं, हम आपको पूरा lesson plan समझाएंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और इसके लिए आपको मेरा पूरा वीडियो देखना होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करना होगा, शेयर भी करना होगा और उसके बाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा, क्योंकि इसी तरीके से और भी lesson plan और introductory question आपके लिए बराबर लाते रहेंगे। अगर आपको lesson plan चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और लाइक करिएगा और शेयर भी करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं lesson plan. ये देखिए गाइस, ये हमारा फॉर्मेट है lesson plan का। सबसे पहले date, subject, sub subject, topic, class, period and duration, ये हेडिंग आपकी डालेंगे। आपको सब्जेक्ट साथ ही साथ फिल करना है, सब्जेक्ट डाल के फिल करना है, सब सब्जेक्ट डाल के तुरंत से फिल करना है, बट टॉपिक डालने के बाद ऐसे ही स्पेस आपको खाली छोड़ना है। क्लास के डाल के फिल करना है, पीरियड भी फिल करना है, ड्यूरेशन भी फिल करना है, सिर्फ और सिर्फ टॉपिक को आपको फिल नहीं करना है। हमने यहाँ पे इसीलिए हाइड कर दिया है। जब आपको फिल करना होगा तो हम आपको अभी आगे वीडियो में बताएंगे कि आपको ये ब्लैक बोर्ड पे कब डालना है बच्चों के सामने। ये आपको जो हम बता रहे हैं ये आपको टीचिंग के टाइम पे काम आएगा और ऐसे ही आपको शो करना होगा। गाइस, इसमें सबसे पहला पॉइंट है जनरल ऑब्जेक्ट का। ये जो पॉइंट है ये हमारे टीचिंग के टाइम पे काम नहीं आते हैं। ये और ये वाले सारे जो lesson plan के टॉपिक होते हैं ये सिर्फ हमें लिखने होते हैं। तो ये जो है हमने यहाँ पे डिटेल से टॉपिक नहीं लिखे हैं, इसमें 5 पॉइंट लिखने होंगे, इसमें भी 4 या 5 पॉइंट लिखने हैं। टीचिंग एड्स में आपको जो चीजें जरूरत होती हैं टीचिंग के टाइम वो यहाँ पे मेंशन करनी है। प्रीवियस नॉलेज में आपको मेंशन करना है कि the student have some knowledge about this lesson. So आपको ये सारी चीजें फिलिंग की आपको मेरे चैनल की playlist में मिल जाएंगी, जिसमें हमारे 20 lesson plan english के अपलोड हैं, आप वहां जाके विजिट कर सकते हैं। सबसे मेन होते हैं इंट्रोडक्शन, introductory question. तो गाइस इसको डिटेल से देख लेते हैं कि कैसे बनाए जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है tell me some name of living thing. ये स्टूडेंट से पूछे जाते हैं, जो प्यूपिल टीचर्स होते हैं, यानी कि जो बीएड कर रहे छात्र छात्रा होते हैं, वो बच्चों से पूछते हैं। तो बच्चों की तरफ से आंसर आता है मैन, वुमेन और एनिमल। तो इन्हीं में से हमको एक वर्ड लेकर के क्वेश्चन बनाना होता है। What we say that animal which we rear in our home. हम उन एनिमल को क्या कहते हैं जो हम जानवरों को जिनको हम घर पे पालते हैं। तो बच्चों की तरफ से आंसर आ जाएगा पेट एनिमल्स।
Tell me some pet animals name. इसी से हमने तीसरा क्वेश्चन बनाया है। फिर बच्चों की तरफ से आंसर आएगा डॉग, कैट और मंकी। इससे ही लेकर के आपको क्वेश्चन बनाना होगा। What do you know about the story the Macavity the mystery cat. अब ये क्वेश्चन बच्चों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा क्योंकि बच्चों ने ये नहीं पढ़ा है। गाइस, सबसे जो पहले के क्वेश्चन होते हैं ये सारे इजी रखने होते हैं ताकि बच्चों की तरफ से आंसर मिल जाए, और लास्ट वाला क्वेश्चन जो होता है प्रॉब्लमेटिक होना चाहिए ताकि बच्चे वहां पे मौन हो जाएं। अब जब बच्चे यहाँ पे मौन हो जाएंगे तब आप अपना स्टेटमेंट बोलेंगे, today we shall study about the lesson the Macavity the mystery cat. और यही बोलने के बाद में आपको यहाँ पे टॉपिक डालना है और उसको इन्वर्टेड कॉमा में बंद करना है, अंडरलाइन कर देना है। बस आपका ये ब्लैक बोर्ड स्किल हो जाएगी। और इसके बाद जो है हमको अपनी प्रेजेंटेशन शुरू करनी है। इस तरीके से हमको लिखना है स्टेटमेंट ऑफ एम, जो आप बोलेंगे वो आपको यहाँ पे लिखना है। प्रेजेंटेशन हेडिंग डालेंगे और फर्स्ट वर्ड जो पैराग्राफ का है और लास्ट वर्ड ऐसे लिख लेंगे। इसके बाद जो ये हेडिंग है ये आपको पहले नहीं डालनी है, पहले आपको इस तरीके से कॉलम बनाना है। गाइज, ये जो कॉलम है हमने एक पेज पे बनाए हैं, लेकिन आपको क्या करना है, दोनों पेजेस को लेकर के आमने सामने से बनाना है, क्योंकि ये जो कॉलम है हमने छोटे छोटे बना के रखे हैं, बट आपको इसमें लिखना है तो ये आपको बड़े बनाने होंगे। ऐसे आमने सामने के पेजेस में ये आपको पूरे में बनाने होंगे। लगभग आपको चौड़ा सा कॉलम लेना होगा ब्लैक बोर्ड वर्क का, क्योंकि इसमें आपको चार्ट पेपर भी पेस्ट करना है। इसके बाद का कॉलम होगा टीचिंग मटेरियल, टीचिंग मेथड, उसके बाद है स्टूडेंट एक्टिविटी, फिर teachers activity and teaching point. Means आपको ये सबसे बड़ा कॉलम ये रखना है क्योंकि इसमें आपको ज्यादा लिखना होता है, और उसके बाद ब्लैक बोर्ड वर्क का भी कॉलम बड़ा रखना है। गाइस, इसमें आपको हेल्प के लिए आपको मेरी playlist में आपको वीडियो मिल जाएंगे, तो उससे आप हेल्प ले सकते हैं कि किस तरीके से lesson plan बनाया है। उसमें हमने पूरा डिटेल में lesson plan बनाया है और पूरा पॉइंट भी सही से लिखे हैं, ब्लैक पेपर भी पेस्ट किया है। आप प्लीज मेरे चैनल पे जाके देख लीजिएगा। फिर इसके बाद जब ये आप पॉइंट बना लेंगे, ये कॉलम जो है दो पेजेस में बनाया जाता है और ये सारे हेडिंग बीच में डाली जाती हैं। और सबसे लास्ट का हमारा वर्क होता है होमवर्क। तो गाइस, सबसे लास्ट में आपको होमवर्क जरूर देना होता है। और बीएड में जब टीचिंग के लिए जाते हैं तो आपको जो ब्लैक बोर्ड मिलता है रोलिंग वाला, उस पर आप होमवर्क साइड में लिख करके जाएं, लिख करके, ताकि आपको वहां टाइम वेस्ट ना करना हो और ब्लैक बोर्ड पे बहुत देर तक ना टाइम देना हो। तो आप बस ब्लैक बोर्ड अपना टांग सकते हैं और बच्चों से कह सकते हैं कि स्टूडेंट आप अपना होमवर्क नोट कर लीजिए। तो गाइज, ये रहा हमारा lesson plan. आप लोग कमेंट में बताइएगा आपको कैसा लगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज कमेंट जरूर करिएगा, तो हम उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। तो गाइज चलते हैं, बाय बाय।